दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel gdspromotion में। दोस्तों, अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज करके रेड वाले आइकन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, इस चैनल पर आपको मिलती है GDS to MTS, GDS to postman, GDS to postal assistant जैसे एग्जामों के लिए वीडियोस और कंटेंट और जीडीएस से रिलेटेड कोई जरूरी सूचना जो कि हम आप, आपके साथ वीडियोस के माध्यम से शेयर करते हैं। दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने POSTAL MANUAL VOLUME -5 के PART-2 की एमसीक्यूज कवर किए थे, जिसमें हमने 50 क्वेश्चन कवर किए थे। अगर उस वीडियो को आपने नहीं देखा है, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगा, वहां से जाके देख लेना, काफी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में भी हम 50 क्वेश्चन करेंगे, इसे हमने PART-2 का वीडियो बनाया है फ्रेंड्स। यहां से आपके POSTAL MANUAL VOLUME -5 के 50-50 करके दो वीडियोस हमने बना दिए, जिसमें से आपके 100 क्वेश्चन कवर हो गए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, हम ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यूज इसलिए कवर कर रहे हैं, हमने post office guide part 1 के आपके 4 वीडियोस बनाए हैं, जिसमें कि हमने 200 क्वेश्चन लगभग कवर किए हैं। उन वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाके उन वीडियोस को जरूर देख लेना, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। हम ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यू इसलिए कवर कर रहे हैं फ्रेंड्स क्योंकि आपका जो एग्जाम देने से पहले कॉन्फिडेंस है थोड़ा सा हाई रहे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं एक मोटिवेशन लाइन से। आज का हमारा मोटिवेशन लाइन है, जहां तक रास्ता दिख रहा है वहां तक चलिए, आगे का रास्ता वहां पहुंचने के बाद दिखने लगेगा। फ्रेंड्स, आपका एग्जाम एमटीएस का क्लियर होता है नहीं होता है, आपका सिलेक्शन इस बार पाते हो नहीं पाते हो, लेकिन फ्रेंड्स आपको जो है हिम्मत नहीं हारना है। इस चैनल के साथ आपको बने रहना है। मैं ऐसे वीडियोस हमेशा प्रोवाइड करूंगा। फ्रेंड्स, आप कोशिश करते रहिए, कोशिश अपना 100% दीजिए, अपनी तरफ से पूरी कोशिश कीजिए। बाकी आपको रिजल्ट की चिंता नहीं करनी है, रिजल्ट क्या होता है, रिजल्ट कैसा आएगा, लेकिन आपको अपनी तरफ से 100% देने का पूरा प्रयास करना है। अपना आपको कर्म करना है, कर, फल की चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है दोस्तों। तो प्लीज करके आप इस चैनल के साथ जुड़े रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए, मैं आपका पूरा सपोर्ट करूंगा और आपको ऐसे वीडियोस और कंटेंट प्रोवाइड कराता रहूंगा। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात करते हैं आज के पहले क्वेश्चन की। आज हम TOP 50 क्वेश्चन फिर से देखने वाले हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, रजिस्ट्री थैले के भीतर यदि नकदी थैला है तो डाक सूची में उसे सू-, सूचित किया जाता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बोला गया है कि यदि किसी रजिस्ट्री थैला है, उसके अंदर कैश बैग है, तो उसे डाक लिस्ट जो होती है, जो मेल लिस्ट होती है, उसमें किस तरह से कौन से चिन्ह के द्वारा सूचित करेंगे। तो यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिए हुए हैं। पहला है एफ द्वारा, दूसरा है एल द्वारा, तीसरा है ए द्वारा, चौथा है बी द्वारा। तो सही ऑप्शन इसका हो जाएगा एफ द्वारा, मतलब फाइनेंस। ठीक है, फाइनेंस से मतलब होता है वित्तीय, मतलब उसमें पैसा दाम कुछ रखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड। आज का हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड नंबर क्वेश्चन, हवाई डाक थैला बंद करने के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। यदि आप एयर मेल बैग बंद कर रहे हो तो उसके लिए क्या इस्तेमाल करेंगे? पीला दो सूती बैग इस्तेमाल करेंगे, नीला दो सूती थैला इस्तेमाल करेंगे, हरा दो सूती थैला इस्तेमाल करेंगे, लाल दो सूती थैला इस्तेमाल करेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नीला दो सूती थैला इस्तेमाल करेंगे। वैसे भी आप लोग जब हवाई की बात आती है तो नीला आपको समझ में आएगा क्योंकि आसमान भी नीले हैं और आपका हवाई भी नीला में ही उड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा थर्ड नंबर क्वेश्चन, यदि किसी हवाई डाक थैले के अंदर हवाई पार्सल भेजा जाता है तो थैले के लेबल के ऊपर क्या लिख दिया जाना चाहिए? ठीक है, यदि कोई हवाई डाक थैला है के अंदर उसको हवाई पार्सल भेजना है तो उसके ऊपर क्या लिखेंगे? सीएपी लिखेंगे, डीएपी लिखेंगे, आईएमपी लिखेंगे, एपी भी लिखेंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा answer number A, A C A P लिखेंगे, कंटेनिंग एयर पार्सल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रजिस्ट्री वस्तुएं थैले में तब तक ना रखी जाए जब तक कि वस्तुओं की संख्या कितने से अधिक ना हो, 25 से अधिक ना हो, भारी ना हो, बीमा वस्तु ना हो, 26 से अधिक ना हो, भारी ना हो, बीमा वस्तु ना हो, 50 से अधिक ना हो, भारी ना हो, बीमा वस्तु ना हो, 100 से अधिक ना हो, भारी ना हो, बीमा वस्तु ना हो। तो रजिस्ट्री वस्तुएं जो होती हैं थैले में तब तक न रखी जाए जब वस्तुओं की संख्या 25 से अधिक ना हो या फिर कोई कंडीशन भारी ना हो या कोई इंश्योर्ड वस्तु ना हो। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा answer number A. Next question की बात करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, हवाई डाक थैले या हवाई पारवाहन थैले का वजन निम्नलिखित से अधिक नहीं होना चाहिए। कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? थर्टी के जी। ठीक है, answer number four is right answer for question number five. Next question की बात करते हैं, फिर इनमें से कौन सा गलत है, इसमें से आपको रॉन्ग छांटना है। रजिस्ट्री थैला अपेक्षित थैला है, बिल्कुल सही है। बीमा बंडल अपेक्षित नहीं है, बिल्कुल सही है ये भी। पार्सल थैला अनियत है, ठीक है, बिल्कुल सही है। पैकेट थैला अपेक्षित है, बिल्कुल गलत है। तो आंसर नंबर क्या चार क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। फ्रेंड्स अपेक्षित मतलब होता है ड्यू बैग, ड्यू मतलब बैग जो कि थैला डेली तैयार किया जाना, आपका डेली जाना ही जाना है। ठीक है, अनियत मतलब होता है अनयूजुअल, मतलब ये कभी कभी जाएंगे, मतलब जरूरी नहीं है कि इसको डेली ही भेजा जाए। जैसे पार्सल थैला हो गया आपका, ठीक है, बीमा बंडल हो गया, ठीक है, तो जब वो बुकिंग होंगे, जब ये बनेंगे तभी ही जाएंगे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा answer number four. Next question की बात करते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारवाहन थैले होते हैं, अनियत थैले हैं, अपेक्षित थैले हैं, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो पारवाहन थैले क्या है? अपेक्षित थैले हैं, ये जाएंगे ही जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फिर, शाखा डाकघर थैले होते हैं, क्या होते हैं? अपेक्षित होते हैं, अनियत होते हैं, एक और दो दोनों होते हैं, इनमें से कोई नहीं। तो शाखा डाकघर थैले जाने जाने मतलब उनको जाना ही जाना है, कोई कंडीशन हो जाए तो ये अपेक्षित थैले कहलाते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स अभी बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या पूछा गया है, केज टीबी का उपयोग किया कब किया जाता है। ठीक है, केज टीबी का उपयोग कब किया जाता है? पहला ऑप्शन है हमारा दूरस्थ स्थानों के लिए थैलों की संख्या ज्यादा हो, पास स्थान के लिए थैलों की संख्या कम हो, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो जो केस टीबी है उसका उपयोग दूरी दूरी स्थानों के लिए किया जाता है जब थैलों की संख्या ज्यादा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रेल डाक सेवा अधीक्षक द्वारा छटाई में परिवर्तन के लिए जो आदेश जारी किए जाते हैं उसे कहा जाता है। ठीक है, सॉर्टिंग में चेंजेस जो किए जाते हैं उसमें जो आदेश जारी किया जाता है उसे क्या कहता है? का आदेश, खादेश, गादेश, घादेश। सही आंसर हो जाएगा का आदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, छटाई सूचियों में परिवर्तन के विषय को छोड़कर अन्य सभी विषयों के बारे में जो आदेश आरएमएस अधीक्षक द्वारा जारी किए जाते हैं उन्हें कहा जाता है का आदेश, खा आदेश, गा आदेश या घा आदेश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर टू, खा आदेश कहा जाता है। दौरे पर जाने वाले उच्च अधिकारी शिविर वस्तु के निपटारे के संबंध में जारी किए किए गए खा आदेश के मामले में खा अक्षर से पहले क्या लिखना होगा? एस लिखना होगा, टी लिखना होगा, यू लिखना होगा, बी लिखना होगा। इसका सही आंसर हो जाएगा टी लिखना होगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपेक्षित थैले होते हैं। अपेक्षित थैले क्या होते हैं? जो रोज भेजे जाते हैं, जो कभी कभी भेजे जाते हैं, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो अपेक्षित थैले जो होते हैं जो रोज भेजे जाते हैं वो कहलाते हैं। आंसर नंबर एक सही हो जाएगा। अनियत थैले कहलाते हैं। अनियत थैले जो रोज रोज भेजे जाते हैं, जो कभी कभी भेजे जाते हैं, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, अनियत थैले जो कभी कभी भेजे जाएंगे, जरूरी नहीं है इनको रोज भेजना, वो कहलाते हैं। तो आंसर नंबर टू इसका सही आंसर हो जाएगा। आजमाइशी कार्ड विभागीय पोस्ट कार्ड होते हैं M twenty five A, M twenty six A, M twenty seven A, M twenty eight A. तो आजमाइशी कार्ड जो होते हैं, ट्रायल कार्ड जो होते हैं, एम ट्वेंटी सिक्स ए होते हैं। ठीक है, आजमाइशी कार्ड संबंधी नियम दिए हुए हैं। आजमाइशी कार्ड का नियम कहाँ दिया हुआ है? संतावन ए में, छप्पन ए में, संतावन बी में, छप्पन बी में। तो आजमाइशी कार्ड संबंधी नियम संतावन ए में दिया हुआ है। सारे नियम आपको याद करने, याद करके जाने हैं, क्योंकि नियम वाले क्वेश्चन तो पिछले साल के पेपर में भी पूछा गया, इस साल जो पोस्टमैन का पेपर हुआ, पीए का पेपर हुआ है, सभी जगह पूछा गया है। तो आपके नंबर मिस नहीं होने चाहिए, जो आते हैं उनको तो कम से कम याद करके ही जाइए आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, उप अभिलेख कार्यालय किसका स्थिर कार्यालय है? मुख्य डाकघर का, छटाई डाकघर का, रेल डाक सेवा का या उप डाकघर का? तो इजी क्वेश्चन है, रेल डाक सेवा का स्थिर कार्यालय उप अभिलेख कार्यालय होता है। आंसर नंबर थ्री इसका सही हो जाएगा। बीमा मंडल आमतौर पर कब बनाया जाता है? जब एक ही कार्यालय को नौ से अधिक बीमा डाक हो, एक ही कार्यालय को तीन से अधिक हो, एक ही कार्यालय को पांच से अधिक हो, एक ही कार्यालय को एक से अधिक हो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर डी, बीमा मंडल तभी बनाया जाता है। मनी ऑर्डर जांच स्लिप निम्नवत फॉर्म में होती है। मनी ऑर्डर जांच स्लिप कौन से फॉर्म में होती है? एमओ सिक्सटी में होती है, सेवेंटी में होती है, एट्टी में होती है, नाइन्टी में होती है। तो आंसर नंबर टू इसका राइट आंसर हो जाएगा, एमओ सेवेंटी में मनी ऑर्डर फॉर्म जो होती है जांच स्लिप होती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी डाक नगर का नाम लिखे बिना पत्र कहलाता है। कोई डाक नगर का नाम नहीं लिखे बिना आप ऐसे ही भेज दो तो वो पत्र कौन सा कहलाता है? केश टीवी पत्र, कैंप आर्टिकल, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो डाक नगर का पता लिखे बिना जो भेजे जाते हैं वो कैंप आर्टिकल कहलाते हैं, सीबी डाक वस्तुएं कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, बीमाकृत थैले में होता है। बीमाकृत थैले में क्या हो सकता है? बीमाकृत पार्सल हो सकता है, बिल्कुल बीमाकृत पत्र नहीं, एक और दो दोनों बिल्कुल नहीं, इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आंसर नंबर एक, बीमा कर थैले में बीमा कर पार्सल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, ट्रायल कार्ड होते हैं, विभागीय अंतर्देशीय कार्ड, विभागीय बधाई कार्ड, विभागीय शादी के कार्ड, विभागीय पोस्ट कार्ड। तो आजमाइशी कार्ड जो होते हैं विभागीय पोस्ट कार्ड होते हैं। अभी हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा थैलों से सीधा व्यवहार नहीं करता है? ठीक है, पहला ऑप्शन है आपका यूबीओ, डीबीओ, तीसरा है सीबीओ, चौथा है केबीओ। तो केबीओ जो होता है थैलों से सीधा व्यवहार नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीमा बंडल संबंधी नियम दिए हुए हैं, कहाँ दिए हुए हैं? नियम 28 में, नियम 29 में, नियम 30 में, नियम 31 में। तो नियम 29 में बीमा बंडल संबंधी नियम दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, रजिस्ट्री थैले में होता है, रजिस्ट्री थैले में क्या हो सकता है? नकदी थैला, रजिस्ट्री बंडल, बीमा किए हुए बंडल, रजिस्ट्री सूची, उपरोक्त में सभी। तो सभी हो सकते हैं, तो आंसर नंबर फाइव इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, मनी ऑर्डर जांच पर्ची होती है, लाल स्याही से छपी जांच पर्ची, नीली स्याही से छपी जांच पर्ची, पीली स्याही से छपी जांच पर्ची, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर नंबर एक सही हो जाएगा, लाल स्याही से छपी जांच पर्ची जो होती है वो मनी ऑर्डर जांच स्लिप होती है। फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, तुरंत और अस्थगित बंडलों के लिए प्रयोग की जाती है। ठीक है, क्या प्रयोग की जाती है आपकी? नीली जांच पर्ची, सफेद जांच पर्ची, गुलाबी जांच पर्ची, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर टू, सफेद जांच पर्ची प्रयोग की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, किस अधीक्षक किसके अधीनस्थ होता है? पोस्टमास्टर के, डाक निरीक्षक के, क्षेत्र ऑब्लिक सर्किल अध्यक्ष के, इनमें से कोई नहीं। तो क्षेत्र अथवा सर्किल अध्यक्ष के अधीन होता है सुपरिटेंडेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आरएमएस संबंधी नियम कहाँ दिए हुए हैं? एक में, दो में, तीन में, चार में। तो आरएमएस संबंधी नियम नियम दो में दिए हुए हैं। ठीक है, सही आंसर हो जाएगा answer number two. Postal manual volume five में कुल परिभाषाओं की संख्या है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कभी कभी पूछ सकता है। संतावन तक है, छाछठ तक है, छप्पन तक है, संतावन ए तक है। तो सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फोर, संतावन ए तक टोटल परिभाषाएं दी हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मेट्रो बंडलों के लिए कौन से कलर के जांच पर्ची उपयोग किए जाते हैं? तो नीला किया जाता है, हरा किया जाता है, सफेद की गुलाबी। तो सही आंसर हो जाएगा ए, क्या हो जाएगा? नीला जो है प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिस्ट्री बंडल तैयार करने के लिए वस्तुओं की संख्या होनी चाहिए एक से अधिक, दो से अधिक, तीन से अधिक, चार से अधिक। तो कितनी होनी चाहिए? दो से अधिक होनी चाहिए रजिस्ट्री बंडल तैयार करने के लिए वस्तुओं की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड, सम्मुखन कहलाता है जिस तरह पता लिखा होता है, वस्तुओं को इस प्रकार व्यवस्थित करना कि उनके पते वाले भाग ऊपर आ जाएं, वस्तु का दोनों साइड, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर टू, वस्तुओं को इस प्रकार व्यवस्थित करना कि उनके पते वाले भाग ऊपर आ जाएं, सम्मुखन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फिर, ऐसे ऐसे पत्र जिन पर विलंब शुल्क लगाकर लेटर बॉक्स में डाले जाते हैं कहलाते हैं विलंबित पत्र, अति विलंबित पत्र, मिशन आर्टिकल, मिसडायरेक्ट आर्टिकल, तो कहलाते हैं कौन से?
विलंबित पत्र कहलाते हैं, ठीक है ना, लेट लेटर। अनियत डाक है पार्सल थैले, पैकेट थैले, विशेष थैले, शिविर थैले, उपरोक्त में सभी, तो उपरोक्त में सभी जो है अनियत डाक है, ठीक है ना, कोई जरूरी नहीं है कि भेजना है भेजना है। लिप्यंतरण केंद्र का कार्य है मराठी भाषा को अंग्रेजी में बदलना, हिंदी को भाषा को अंग्रेजी में बदलना, तमिल को उर्दू में बदलना, क्षेत्रीय भाषा में लिखे पत्र को अंग्रेजी में बदलना, इसका कार्य होता है लिप्यंतरण केंद्र का। तो सही आंसर हो जाएगा answer number four. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यूनिट थैला कार्यालय प्रतिदिन अपनी रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करेगा? जिला थैला कार्यालय को, सर्किल थैला कार्यालय को, केंद्रीय थैला कार्यालय को, उपरोक्त में सभी को। तो सही आंसर हो जाएगा जिला थैला कार्यालय को यूनिट थैला कार्यालय प्रतिदिन अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला थैला कार्यालय के रूप में कार्य करेंगे head office, sub office, branch office, RMS के सभी एचआरओ और एसआरओ, ठीक है ना। तो सही आंसर हो जाएगा answer number four. Next question की बात करते हैं फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेवल लगे बंडल कितने प्रकार के होते हैं? दो टाइप के, तीन टाइप के, चार टाइप के, पांच टाइप के। तो सही आंसर हो जाएगा दो टाइप के। फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस, ठीक है, स्पीड पोस्ट थैले में नहीं होगा, ठीक है ना, यहाँ पे पूछा गया है, क्या पूछा गया है? स्पीड पोस्ट मनी ऑर्डर नहीं होगा, स्पीड पोस्ट सूची नहीं होगी, कि स्पीड पोस्ट वस्तु नहीं होगा, कि रजिस्ट्री वस्तुएं नहीं होगी, ठीक है। सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फोर, ठीक है, रजिस्ट्री वस्तुएं स्पीड पोस्ट थैले में नहीं हो सकती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, छटाई कार्यालय का कार्य है। छटाई कार्य क्या कार्य है? छटाई के काम को सरल बनाना, डाक के वजन को कम करना, डाकघरों के बीच बदले जाने वाले थैलों की संख्या कम करना, उपरोक्त में सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर फोर, उपरोक्त में सभी छटाई कार्यालय का काम है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आरएमएस के स्थिर कार्यालय के प्रकार हैं। तो इसका पहला ऑप्शन है छटाई कार्यालय, दूसरा है पारवाहन डाक कार्यालय, ती, तीसरा है एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो ठीक है, आरएमएस के स्थिर कार्यालय के प्रकार ए, पहला और दो, दूसरा दोनों है, छटाई कार्यालय और पारवाहन डाक कार्यालय। आंसर नंबर थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, आरएमएस का फुल फॉर्म क्या है? Rail mail service, rail mail service, rail mall service, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर एक। बहुत ही इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन पूछा गया है डाक थैले हैं, तो इनमें से बताना है आपको स्टेशन डाक थैले, छटाई डाक थैले, संयुक्त डाक थैले, उपरोक्त में सभी। तो सभी जो है डाक थैले हैं, तो इसमें से सही आंसर हो जाएगा answer number four. Next question की बात करते हैं फिर, शाखा डाकघर कार्यालय उत्तरदायी होता है सिर्फ एसओ के, सिर्फ एचओ के, एचओ और एसओ दोनों के, इनमें से कोई नहीं। तो जो शाखा डाकघर होते हैं एचओ और एसओ दोनों के उत्तरदायी होते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो एक लाइक कर दीजिएगा, एक सभी तो अपने वीडियो शेयर कर दीजिएगा ताकि सबका थोड़ा सा भला हो सके। फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, छटाई बंडल के प्रकार हैं तुरंत बंडल, अस्थगित बंडल, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा छटाई बंडल के तुरंत और अस्थगित दोनों हैं, तो सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, डाक सर्किल के मुख्यालय में स्थित डाक वस्तु भंडार के रूप में कौन कार्य करेगा? यूनिट थैला कार्यालय, जिला थैला कार्यालय, सर्किल थैला कार्यालय, इनमें से कोई नहीं। तो सही आंसर हो जाएगा आंसर नंबर थ्री, इसका सही आंसर हो जाएगा।
सर्किल थैला कार्यालय जो है डाक वस्तु भंडार के रूप में कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि एक अनुभाग के आगमन और दूसरे के प्रस्थान के बीच इतना समय हो, काफी हो कि जंक्शन स्टेशन पर डाक कार्यालय उसके बीच थैले तैयार कर सकता तो क्या कहलाता है? संयोजक अनुभाग कहलाता है, चेंजिंग अनुभाग कहलाता है, केज अनुभाग कहलाता है, उसमें सभी तो संयोजक अनुभाग कहलाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है हमारा, पूरे डाक शुल्क और विलंब शुल्क की अदायगी के बिना डाक में डाले जाते हैं, इन्हें उस दिन रोक लिया जाता है, कहलाते हैं विलंबित पत्र, अति विलंबित पत्र, मिसेंट आर्टिकल, मिस डायरेक्ट आर्टिकल। तो ये क्या कहलाते हैं? अति विलंबित पत्र कहलाते हैं, टू लेट लेटर कहलाते हैं, ठीक है ना। किसी कार्यालय द्वारा गलती से उसके गंतव्य कार्यालय के बजाय किसी अन्य कार्यालय या निर्धारित मार्ग के स्थान पर अन्य मार्ग से भेज दी जाती है, कहलाती है मिसेंट आर्टिकल, मिसडायरेक्ट आर्टिकल, विलंबित पत्र, अति विलंबित पत्र। तो ये कहलाती हैं क्या? मिसेंट आर्टिकल कहलाती हैं फ्रेंड्स। किसी कार्यालय द्वारा गलती से उसके सही मार्ग से नहीं भेजकर दूसरे मार्ग से भेज देते हैं। फ्रेंड्स अभी लास्ट वाला जो क्वेश्चन है आपको इसका आंसर कमेंट में बताना है, जरूर बताना है। थैला कार्यालय संबंधी नियम दिए हुए हैं, कहाँ दिए हुए हैं? अठारह में दिए हुए हैं, अठारह का में दिए हुए, उन्नीस में दिए हुए, बीस का में दिए हुए हैं। इस प्रश्न का आंसर जो है कमेंट में बताना, सभी लोगों को बताना, सभी लोग ट्राई कीजिए, ठीक है ना। कमेंट में जरूर चेक करूंगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, सभी जीडीएस भाई को शेयर कर दीजिएगा, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज करके सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। फ्रेंड्स अगले वीडियो में हम पेपर टू के बारे में कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। तब तक के लिए खुश रहिए, bye bye, tata, see you, मिलते हैं अगले वीडियो में।